नमबर वन चानल के नमबर वन शो साज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला साज़िश में आज बात इसराइल के उस आक्शन की जिसने हमास को मुध दिखाने लायक तक नहीं चोड़ाया गाजा पट्टी से कुछ ऐसी तस्वीरे आ रही हैं जिनको देख पाना इसमाईल हानिया के लिए बहुत मुश्किल है हमास के जिनातंकियों ने साथ अक्टूबर को इसराइल को घुटनों पर ला दिया था वो उन्हीं को आज ऐसी सदा ले रहा है कि पूरी दुनिया काप रही है वहीं इसराइल के एफोस ने अब गाजा पट्टी को नेस्तना बूत करने के बाद दक्षन लेबनान पर कॉपेट बॉम्बिंग शुरू कर दिया अब हिजबुल्ला की अगर बात करें तो अगर हिजबुल्ला इस युद्व में पूरी तरह नहीं कूदा तो इसराइल लेबनान को भी घुटनों पर लाने में देर नहीं करेगा इसराइल इंतकाम की आग में जल रहा है जो दर्द हमास ने 7 अक्टूबर को इसराइल को दिया अब वही दर्द कई सोग गुना करके इसराइल हमास को दे रहा है घाजा पट्टी से बेखत खतरनाक और दिल दहलादेने वाली तजवीर सामने आने लगी है अब तक तो आपने सिर्फ यही देखा होगा कि घाजा पट्टी के अंदर इमारतें टूट रही है लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं लेकिन पहली बार घाजा पट्टी से आत्म समर्पन की तजवीरें सामने आ रही है आत्म समर्पन की तजवीर बहुत रिदय विदारक और बेचैन करने वाली है रूस और योक्रेन में युद इस वक्त भी चल रहा है और पूरी दुनिया ने रूस और योक्रेन के बीच चल रहे युद में भी आत्म समर्पन की तजवीर देखी है रूस और यूक्रेन के युद्ध में लड़ने वाले फौजी अपने कपड़ों में ही आत्म समर्पन करते हुए देखे गए हैं लेकिन इसरेल ने बहुत ही खतरना कंदाज में हमास के आतंकवादियों का आत्म समर्पन करवाया है दरसल फिलिस्तीन के तमाम न्यूज वेब साइट और अकबार इस तरह के खबरें चाप रहे हैं कि हमास के आतंकवादियों को निर्वस्तर करके यानि बिना कपड़ों के आत्म समर्पन करवाया जा रहा है एक वीडियो भी पूरी दुनिया में वाइरल हो रहा है कि हमास के आतंकवादी सैक्ड़ों की संख्या में बिना कपड़ों के खड़े हैं और एक शक्स जिसके शरीब पर कपड़े नहीं है वो अपने हत्यारों को हत्यारों के धेर पर फेक रहा है यानि आत्म समर्पण कर रहा है गाजापटी से आ रही इन तज्वीरों ने पूरी दुनिया को चौखा दिया है गाजापटी की हालत लगातार बिगड़ती जा रही है उसकी वज़़ बिल्कुल साफ है दरसल अब गाजापटी के लोगों को मदद नहीं मिल पा रही है युद्ध की वज़़ से किसी और भी व्योस्था को कायम करना एक चौनोती बन गया है फिलिस्तीन के कई अखबारों का दावा है कि गाजापटी के 97 प्रतिशत घरों में राशन नहीं है 90 प्रतिशत लोग अब खाने के लिए दोनिया पर निर्वर हो चुके है हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके है और अब तक जानकारी के मताबिक करीब 18,000 लोग इस जंग में मारे जा चुके है लेकिन अब इस्रेयल की आर्मी ने एक और नया आकड़ा पिश किया है इस्रेयल की आर्मी ने दावा किया है कि इस्रेयल की सेना ने अब तक 7,000 आतंकवादियों को मार गिराया है 7 अक्टूबर को जब इस्रेयल के अंदर आतंकवादी हमला हुआ था उस सुवक्त भी करीब 3000 हमास के आतंकवादी इसरैल में घुस गए थे इन में से बड़ी संचा में आतंकवादी भागने में सफल रहे लेकिन करीब 1000 आतंकवादी 7 अक्टूबर के बाद इसरैल के अंदर इसरैल की सेना के पलटवार में भी मारे गए थे बड़ी बात ये हैं कि अब लेबनान पर भी इस्रेल ने जबरदस्त बंबारी शुरू कर दी है फिलिस्तीन के समाचार पत्रों में और न्यूज वेबसाइट में ऐसे कई वीडियो दिखाय जा रहे हैं जिसमें कि लेबनान पर बंबारी की दस्वीरे शेयर की जा रही है तो इसरेल की सेना और इसरेल की एर फोर्स लिबनान की राजधानी बेरूद को घाजा पट्टी और दक्षणी लिबनान को खान योनुस में बदल देंगे इस धमकी के बाद अब दक्षणी लेबनान में भी कार्पेट बॉमिंग शुरू हो चुकी है जो इस बात का संकेत है कि युद्ध लगातार भड़कता जा रहा है युद्ध के हालातों में अस्पताल चलाने का अनुभाव रखने वाले एक ब्रिटिश मूल के डॉक्टर ने ये कहा है कि घाज़ा पट्टी में हालात एराक युद्ध से भी जादा बदतर नजर आ रहे हैं उन्होंने इसकी तुलना एक सुनामी से की है अईदर भाले माले में इसे फ index में लुद्धorphिंध युद्ध के बीके सुनामी है इसे प्रिश्छिक ब्रून अ कर हम तंच पनॉर कि युद्ध के रहे हैं आन्च मिन डूल змद भीन, CPT भीज़, सिर्ट किल economy दूसरी तरफ अव इस्रेयल और हमास की जंग तीसरे महीने में प्रवेश कर चुकी है और इस तीसरे महीने में भी इस्रेयल फिलिस्तीन के लोगों को राहत देने के लिए जरा भी तयार नहीं है पहले इस्रेयल ने उत्तर घाजा के पूरे इलाके पर जबरदस्त बंबारी की है और अब इस्रेयल दक्षुने घाजा में भी रफा क्रॉसिंग और खान योनस पर भायंकर बंबारी कर रहा है हालात ऐसे बन गए हैं कि घाजा पट्टी के बहुत सारे नागरेक एक ही महीने में दूसरी बार विस्थापन का शिकार हो रहे लेकिन इससे भी जादा ख़दरनाक कहानिया घाजा पट्टी के वो लोग सुन रहे हैं जो इस्रेयल की आर्मी की हेरासत में रहे इस्रेयल की एक बड़े अखबार ने कुछ बेहद अपती जनक तस्वीरें प्रकाशित की थी इन तस्वीरों में दिखाया गया था कि फिलस्तीन के लोगों को निर्वस्त्र करके यानि बिना कपड़ों के खुले मैदान में बैठा दिया गया है यहाँ तक की कुछ ऐसी तस्वीरें भी सामने आई जिसमें की सर्फों पर घाज़ा पटी के लोगों को निर्वस्त्र करके बिठाया गया था अब इस्रेयल का दावा है कि ये लोग हमास के आधनक वादी है जबकि फिलिस्तिन के अफ़ार दावा कर रहें कि ये लोग आम नागरेक हैं झादोना ले बिस्तिन के लिफ्त्र कर ले लोगा है मकthing Чela retrouve कि left holy कंना राही काओ चली है र लोक्ल तुलीग हुआ जो फ्क लो लूँ फीं ऑन्न हुष सो ब्ली बाहीत उती हैुआ झम्ली me लोगां ख सु्छा इंशी माम झाजा उन्न था उन्से भी हो साम जाना उत्व एली ल circuit इ다 कर्म में छोक कर दिगा है ले को ले खर मुडStar ले के लगान प्हर फर् Like घजा कर तर से ले अरे सकतर थाला, अई प्र BBC आ마 में भी खड़्बाना, ज्याश कर द to 10 के दोर में दूनीया पूरी तरह से लाचार नजर आ रही है। सैयोगत राश्ट सुरक्षा परशद में एक प्रस्ताव लाया किया और उस प्रस्ताव में किसी भी तरह घाज़ा के युद्ध को रोकने की मांग की गई लेकिन अमेरिका ने अपने वीटो के माध्यम से युद्ध रोकने के प्रस्ताव को खारिश कर दिया इस पर इस्रेयल की प्रधान मंत्री बेनमीन नेतनियाहू ने एक बयान दिया उन्होंने कहा कि अमेरिका ने युद्ध खत्म करने के प्रस्ताव को खारिश करने के लिए वीटो का इस्तेमाल कर सही फैसला किया है दूसरे देशों को बेज बात पर विचार करना चाहिए कि अगर युद्ध रुख जाएगा तो हमास को पूरी तरह से खत्म करना मुश्किल होगा दूसरी तरफ दुनिया एक और संकट में गिरती भी नजर आ रही है यमन का चरमपंथी संगटन होती जिसका कि यमन के एक बड़े इलाखे पर कबजा भी है अब लगातार ओगर होता जा रहा है खूती अब लाल सागर को जाम करने की योजना बना रहा है दूनिया के इस नक्षे को देखिए इसमें लाल सागर की लोकेशन बेहद हम है इससे पहले भी हूती संगटन ने अपनी ताकत को समंदर में उस वक्त दिखाया था जब उसने पानी के एक जहाज पर बहुत आसानी से अपने लड़ाकों के माध्यम से कबजा कर लिया था लेकिन अब भूती की ये धमकी है कि इसरैली ने अगर दूसरे भी किसी देश का पानी का जहाज लाल सागर से होकर गुजरेगा तो वो उस पर कबजा कर सकते हैं और लाल सागर का रास्ता रोक सकते हैं हमक्यों ने ब्रेटन, फ्रांस और अमेरिका जैसे देशों की चिंता को बढ़ा दिया